नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। साथियों, अखिल विश्व गायत्री परिवार अपनी स्थापना के साथ ही पूज्य गुरुवर के बताए आदर्शों को सदैव निर्वहन करता हुआ पीड़ित मानवता की सेवा हेतु सेवा धर्म का निर्वहन करने के लिए सदैव तत्पर रहा है। इतिहास साक्षी है कि जब जब भी किसी प्रकार की पीड़ा मानवता पर आई है, अखिल विश्व गायत्री परिवार के कार्यकर्ता एवं केंद्रों ने अपनी भूमिका सक्षम रूप से निभाई है। वर्तमान की इस वैश्विक महामारी कोरोना के इस विषम काल में भी आरंभ से ही अखिल विश्व गायत्री परिवार विविध रूपों में सेवा धर्म का निर्वहन करता रहा है। ऐसे विषम संकट की वेला में पूज्य गुरुवर के आशीर्वाद, परम श्रद्धेय डॉक्टर साहब, परम श्रद्धेय जी जी के मार्गदर्शन में अखिल विश्व गायत्री परिवार के परिजनों का सदैव संवेदनापूर्ण नेतृत्व करते, उन्हें मार्गदर्शन प्रेरणा प्रदान करते हुए हमारे अपने परम प्रिय डॉक्टर चिन्मय पांड्या जी सदैव से अपनी भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं। और आज वर्तमान में जब कोरोना की बदली हुई परिस्थिति के दौर में हम सब जी रहे हैं, अखिल विश्व गायत्री परिवार ने पूर्व से इस क्रम में क्या किया है, क्या हम वर्तमान में इन बदली हुई परिस्थितियों में कर सकते हैं, वह आगे की हमारी कार्य योजना क्या है जिस पर हम बड़ी त्वरित गति से कार्य कर रहे हैं, इस विषय पर समसामयिक चर्चा के लिए आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्टर चिन्मय पांड्या जी। सर, आपका स्वागत है।
धन्यवाद गोपाल।
इस महत्वपूर्ण चर्चा का शुभारंभ मैं इसी प्रश्न से करना चाहूँगा सर कि अखिल विश्व गायत्री परिवार ने इस पूरे कोरोना के काल में विविध रूपों में अपनी योजनाएं, अपनी भूमिकाओं को बेहतर तरीके से निभाया है और इस मौन क्रांति से निश्चित रूप से लोगों को लाभ बहुत मिला है। लेकिन फिर भी मैं अपने स्वजनों की जिज्ञासा के लिए और नए लोगों के लिए एक बार मैं चाहूँगा कि आप हम सबको अवगत कराएं कि अखिल विश्व गायत्री परिवार इस क्रम में क्या कुछ करता आ रहा है।
अच्छा प्रश्न है गोपाल। मुझे लगता है कि पहले तो जो वर्तमान परिस्थितियां हैं इनका हम लोगों को एक सम्यक दृष्टि से मूल्यांकन कर लेना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जिस कारण से आज की परिस्थितियां महत्वपूर्ण हो जाती हैं वो कारण उनके पीछे निहित विषमता है। यदि हम लोग ध्यान से देखें तो परम पूज्य गुरुदेव ने अपने जीवन भर में जिस आपत्ति काल की ओर इशारा किया, लिख करके बताया, लेखों में लिखा, पुस्तकों में लिखा, साहित्य में बताया, अपने उद्बोधनों में जिक्र किया, लोगों से कहा, जितना उनका व्यक्तित्व है, कृतित्व है, जो उनके द्वारा कहा गया है, बोला गया है, जो उनके जीवन की साधनाओं का, जो उनके जीवन के सारे क्रियाकलापों का सार है, निष्कर्ष है, वो मानवता को इसी दृष्टि की ओर सचेत कर देना है। shantikunj के जितने प्रज्ञा गीत हैं वो इसी ओर आवाहन करते नजर आते हैं। जो प्रज्ञा पुराण की कथाएं हैं वो इसी ओर लोगों को इंगित करती हुई नजर आती हैं कि जो आज का समय है वो आपत्तिकाल का है, और आपत्तिकाल में जो सामान्य व्यवस्थाएं होती हैं उनको त्याग करके व्यक्ति को एक नए धर्म का निर्वहन करना होता है।
सामान्य व्यवस्था में तो सामान्य चीज़ें चल जाती हैं आपको, पर यदि असामान्य समय आ जाए, घर में आग लग जाए, तो ऐसे समय में आदमी नहाना धोना सब छोड़ करके आग बुझाने के लिए भागता है। देश पर दुश्मन हमला कर देता है तो आदमी को सब कुछ छोड़ करके दुश्मन बनना पड़ता है, सैनिकों की छुट्टियां रद्द हो जाती हैं। आज की जो परिस्थितियां हैं, और ऐसी परिस्थितियों में मैं इस बात को पुनः दोहरा रहा हूँ कि गुरुदेव ने जिस पीड़ा और पतन का निवारण का उद्देश्य देकर गायत्री परिवार को स्थापित किया, उस समय के और उस उद्देश्य के निर्वहन का ये बिल्कुल सम्यक समय है। इस समय में सारे धर्म को भूलकर, हम लोगों का धर्म यही है, अध्यात्म यही है, जप यही है, तप यही है, योग यही है, वेदांत यही है। इस समय में हमारे जीवन का दर्शन यही है कि आदमी जो दुख में है और इस समय में अथाह दृष्टि से दुख फैला है, और उन लोगों के दुख, कष्ट, पीड़ा, वेदना को दूर करने के लिए हमसे क्या बन सकता है, पूछने में समय लगाए बगैर व्यक्ति को करने की आवश्यकता है। और ये समय उसी आह्वान को लेकर के आया है। चुनौती विषम है, जैसा आपने बोला, और हम लोग यदि एक साधारण तरीके से ही सोच करके देखें तो जो आज की परिस्थितियां हैं उन परिस्थितियों में चुनौती बहुत ही ज़्यादा गंभीर भी हो गई है और विषम भी हो गई है। आज से एक वर्ष पहले जब कोविड लगभग पीक को पा रहा था, उस समय में चुनौतियां भिन्न थीं। उस समय में चुनौती जो थी lockdown की थी, लोग अपने घरों में थे, उनके पास भोजन नहीं पहुंच रहा था, दवाइयां नहीं पहुंच रही थी। पर इस बार की चुनौती जो है कई दृष्टि से भिन्न है, क्योंकि एक तो जो संख्या है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। अब अगस्त से ही आप कंपेयर करके देखें कि जब अगस्त में पिछले वर्ष में लहर जो है अपने पीक पर थी तो उस समय में सबसे ज़्यादा केस की संख्या संतानवे हज़ार गई थी। अभी हम लोग प्रत्येक दिन में चार लाख के आंकड़े को छू रहे हैं। एक समय था जब लगभग 300, 400 या 500 के करीब मृत्यु भारत में होती थी तो लोग पूरी तरह से चिंतित हो जाते थे। अभी संख्या 3800 को छू रही है। 45% के या 44% के करीब पॉजिटिविटी रेट है। और उसका मतलब यह है कि जितने लोगों की टेस्टिंग हो रही है उसमें से इतने लोग पॉजिटिव आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि यदि आदमी बाहर घूमने के लिए जाता है तो लगभग संभावना है कि 100 में से 44 या 100 में से 45 जितनी भी पॉजिटिविटी रेट है उतने लोगों के पास ये संभावना है कि वो कोविड को ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से ऐसे समय में जब बेड्स की अनुपलब्धता है, जब Critical care की अनुपलब्धता है, तो जो हम लोगों का समाधान एक वर्ष पहले था उससे इस बार का समाधान भिन्न हो जाता है। एक वर्ष पहले हम लोगों की जो मूल समस्या थी और जो हम लोगों का मूल उद्देश्य था वो ये था कि हम उन घरों तक भोजन को ले जाना चाहते थे जहाँ पर व्यक्ति रसद के अभाव में है, सामग्री के अभाव में है, दवाइयों के अभाव में है, उसके पास खाना नहीं पहुंच रहा है। आज के समय की चुनौती यह है कि इस समय में व्यक्ति को Critical care की आवश्यकता है। इस समय में जो व्यक्ति है उसको मूल चुनौती जो है वो ऑक्सीजन के अनुपलब्धता की है, बेड की अनुपलब्धता की है। उसकी यदि स्थिति तेज़ी से गिरती है और गिरावट जो है बहुत तेज़ी से व्यक्ति के स्वास्थ्य में आती है, तो ऐसे समय में उसको स्वास्थ्य की और चिकित्सा की सुविधाओं को तुरंत अहर्निश पहुंचाने की आवश्यकता है।
तो वही संकल्प shanti kunj ने और gayatri pariwar ने लिया है कि इस समय में यद्यपि shanti kunj को इस तरह से बनाया तो नहीं गया था, पर हम लोगों ने इस बार वर्तमान समय की समस्याओं को देखते हुए और वर्तमान समय की चुनौतियों को देखते हुए निर्णय लिया कि हम लोगों को अपने हॉस्पिटल के अंदर एक Critical care की फैसिलिटी को डेवलप करने की आवश्यकता है। और बहुत बड़ा सौभाग्य है कि इस संकल्प को लिए हम लोगों को मुश्किल से अभी तीन या चार ही दिन हुए होंगे, पर पूरे विश्व से जो उसके लिए सहयोग जुटना शुरू हुआ है वो अभूतपूर्व है। चाहे वो अपने यूएसए के परिजन हों, चाहे यूके के परिजन हों, चाहे दुबई के हों, चाहे सिंगापुर के हों, चाहे कोरिया के हों, चाहे लोग यूरोप में बैठे हों, हर जगह से और भारत के कोने-कोने से जो बैठे हुए परिजन हैं वो अहर्निश एकदम निरंतर इस सहयोग को यहाँ पर पहुँचाने का प्रयत्न कर रहे हैं। कोई ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स भेज रहे हैं, कोई वेंटिलेटर्स भेज रहे हैं, कोई बेड्स को भेज रहे हैं, कोई दवाइयों को भेज रहे हैं, किसी ने ऑक्सीमीटर्स को भेजने का प्रयत्न किया है। तो इस माध्यम से उन लोगों तक भी हम लोग अपने हृदय के आभार को इन उद्गारों के माध्यम से व्यक्त करना चाहते हैं जिन लोगों ने इस कठिन वेला में shanti kunj के संकल्प से हाथ से हाथ मिलाकर बढ़ने का प्रयत्न किया, और उन सबको भी धन्यवाद देने का ये एक सही समय है।
निश्चित ही जो प्रामाणिकता अखिल विश्व gayatri pariwar की रही है, और यही कारण है कि सदैव लोग जो है इस प्रामाणिकता के आधार पर इससे जुड़ते हैं और इसके लिए अपने सहयोग को आगे लेकर चलते हैं। इन बदली हुई परिस्थितियों में जैसा आपने जिक्र भी किया कि पहले से अभी परिस्थितियां बदली हुई हैं, अखिल विश्व gayatri pariwar सतत विविध रूपों में सेवाएं कर रहा था। अभी चूँकि कई कई जगह lockdown की सिचुएशन है, लोग घरों में हैं, अपनों से दूर हैं, आसपास की स्थिति कुछ बदली हुई है, इन बदली हुई परिस्थितियों में किन किन रूपों में वो लोग जो छटपटा रहे हैं कि हमें कुछ करना है, क्या कुछ ऐसी संभावना है या क्या कुछ ऐसा है जो आप उनको प्रेरित करना चाहेंगे कि वो अपने स्तर पर उस रूप में भी कर सकते हैं?
बिल्कुल सही बात है। पहले तो ये स्पष्ट कर देने की आवश्यकता है कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं, जिससे कि जो लोग क्षेत्र में बैठे हैं वो लोग इस बात को समझ सकें कि उसमें वो लोग किस तरह से सहयोग कर सकते हैं। जो संकल्प हम लोगों ने लिया है वो Critical care को विकसित करने का लिया है। और Critical care में भी दो तरह की श्रेणियाँ होती हैं। एक तो वो जो इंटेंसिव केयर की मांग करती हैं, जहाँ पर व्यक्ति को निरंतर वेंटिलेटर की और निरंतर उस तरह के उपकरणों की आवश्यकता पड़ती है जहाँ पर यदि व्यक्ति स्वतः उस प्रक्रिया को नहीं कर पा रहा है तो उसको सहयोग देने के लिए उस तरह के इक्विपमेंट, उपकरण उस जगह पर उपलब्ध हों। एक उससे थोड़ा नीचा स्तर होता है जिसको हम लोग हाई डिपेंडेंसी बोलते हैं। तो जो हम लोगों का उद्देश्य है वो यहाँ पर हाई डिपेंडेंसी यूनिट को विकसित करने का है, ताकि वो लोग जिनको यदि बिल्कुल आईसीयू की या इंटेंसिव केयर की आवश्यकता है उनको तो हॉस्पिटल ही बेहतर तरीके से ट्रीट कर पाएंगे, क्योंकि मात्र एक वार्ड बना देने से सारी इन्वेस्टिगेटरी फैसिलिटी नहीं आ सकती। पर हम लोगों का उद्देश्य है कि shantikunj में shantikunj के साथ के जितने प्रकल्प हैं, देव संस्कृति विश्वविद्यालय, ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान और आसपास के जितना क्षेत्र है, हमारे आसपास बहुत सारे लोग रहते हैं जिनको कि इस सुविधा की आवश्यकता है, उनके लिए हम लोग एक इस तरह का सेटअप यहाँ पर बना सकें कि यदि व्यक्ति का ऑक्सीजन सैचुरेशन 90 के करीब है, 85 के करीब है और ऐसी स्थिति में उसको ऑक्सीजन के सिंगल ऑक्सीजन सपोर्ट की आवश्यकता है तो उसको हम लोग यहाँ पर उपलब्ध करा सकें। तो अभी हम लोगों के जितने प्रयत्न हैं वो इसी दृष्टि से हैं। अब यदि हम इस बात को केंद्र में लेकर के चलें तो ये समझना आसान है कि जो क्षेत्र के परिजन हैं वो कैसे उसमें सहयोग कर सकते हैं। पहले तो एक तो इसी तरह का प्रयोग बहुत सारे केंद्र अपने अपने स्तर पर कर सकते हैं, जैसा मुंबई के gayatri चेतना केंद्र ने किया और अपने अहमदाबाद के gayatri चेतना केंद्र ने किया। उनने अपने पूरे के पूरे चेतना केंद्र को, शक्तिपीठों को, जो निकटवर्ती म्यूनिसिपलिटीज़ थी, नगर पालिका थी या जो भी वहाँ के अथॉरिटीज़ थी, उनको उपलब्ध करा दिया कि इस समय में मंदिर से ज़्यादा इस स्थान का उपयोग एक अस्पताल के रूप में है। आप जो है यहाँ पर यदि लोगों की सेवा करते हैं तो भगवान की सेवा होती है और उसके लिए जितनी उनकी कृतज्ञता अर्पित की जाए उतना कम ही है। कई ऐसे सेंटर हैं जो इस तरह का प्रयोग अपने स्तर पर करके देख सकते हैं कि वो, अ, वहाँ के प्रशासनिक अधिकारियों से बात करके उस स्थान को उपलब्ध करा दें। दूसरा, यदि उसी चीज़ के लिए हम लोग लेकर के चलें तो अनेक लोग ऐसे हैं जो आर्थिक दृष्टि से कंट्रीब्यूट कर पाने की स्थिति में होंगे, सहयोग दे पाने की स्थिति में होंगे, वो लोग सहयोग दे सकते हैं। और निश्चित रूप से बहुत सारे भारत के लोगों ने संकल्प लिया भी है कि वो इस फैसिलिटी को shantikunj में स्थापित करने के लिए जो बन पड़ेगा वो करेंगे और लोग कर रहे हैं। कुछ लोग प्रतिभा की दृष्टि से सहयोग कर सकते हैं, कुछ लोग डॉक्टर होंगे, कुछ लोग नर्सेज होंगे, कुछ लोग Health प्रोफेशनल्स होंगे। और ये भी बड़ा एक गर्व का विषय है कि दो दिन पहले ही हम लोगों ने जो है इस आह्वान को लोगों से कहा कि आप यदि मेडिकल प्रोफेशनल से जुड़े हुए हैं और आप मदद करना चाहते हैं तो आगे आए। ऐसे ऐसे लोगों के फ़ोन आ रहे हैं जिनकी कहानियाँ अद्भुत हैं। किसी को गुरुदेव ने प्रेरणा दी कि आप फ़ोन करो, shantikunj का आवश्यकता है। किसी को सपने में माँ gayatri आई। एक डॉक्टर से आज सुबह बातचीत हुई, उस डॉक्टर ने आज सुबह से पहले gayatri pariwar का नाम नहीं सुना था और सुबह के बाद से अभी तक भी वो अहर्निश गुरुदेव की वसीयत और विरासत को पढ़ने में लगी है और उसके बाद गुरुदेव के चिंतन को पढ़ने में लगी है और उसके मन में अपने आप ही स्वतः प्रेरणा आ गई कि मुझे shantikunj जाकर इस समय में मदद करने की आवश्यकता है। तो भगवान सहयोग कर रहे हैं, लोग सहयोग कर रहे हैं। लोग पैसे से सहयोग कर सकते हैं, प्रतिभा से कर सकते हैं। फिर लोग सामग्री की दृष्टि से मदद कर सकते हैं। सुझाव मेरा ये होगा कि यदि संभव हो सके तो राज्य स्तर पर और जनपद स्तर पर या मंडल स्तर पर एक एक गायत्री परिजनों की टीम बन जाए जो ये देखे कि कहाँ पर आर्थिक सहयोग की आवश्यकता है, क्योंकि आर्थिक सहयोग में से कुछ सहयोग तो केंद्र की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और कुछ सहयोग ऐसा है जो निकटवर्ती क्षेत्र में लोगों को देने की आवश्यकता है। जैसे कई जगह पर किसी व्यक्ति को इलाज के लिए आवश्यकता है, कहीं से खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर घर में दो या तीन लोग थे और सबके सब एडमिट हो गए हैं, तो घर में बच्चे की देखभाल के लिए कोई नहीं है। तो ऐसे लोगों के सहयोग के लिए स्थानीय जो टीम है वो ये व्यवस्था बना सकती है कि वहाँ पर हम लोग क्या सहयोग पहुँचाएं। तो यदि स्थानीय स्तर पर भी टीम बन जाए और वो लोग दो दृष्टि से देखें, एक तो ये देखें कि कहाँ पर पैसे का, प्रतिभा का और सामग्री का उपयोग संभव है, और सामग्री की दृष्टि से क्या पहुँचा सकते हैं, भोजन पहुँचा सकते हैं। अहमदाबाद में, पटना में, भोपाल में, छत्तीसगढ़ में लोगों ने ऐसे अनेकों लोगों को भोजन पहुंचाने का काम किया है। shanti kunj में हम लोग अहर्निश कर रहे हैं, लगभग ढाई टन के करीब अंकुरित मूंग दलिया प्रत्येक दिन यहाँ से लोगों को जा रहा है। इसके अतिरिक्त हम लोगों के जितने नंबर हैं वो हर जगह पर डिस्प्लेड हैं कि किसी को ज़रूरत हो तो वो यहाँ पे संपर्क करे और लोग कर रहे हैं। हमने अपनी एम्बुलेंसेज उपलब्ध करा दी हैं कि यदि आपके पास एम्बुलेंस नहीं है और आपको अपने घर में किसी ज़रूरतमंद को, बीमार को हॉस्पिटल ले जाने की ज़रूरत है, आप ले जाइए। ये सारी तरह की चीज़ें ऐसी हैं जो कई लोग अपने अपने स्तर पर प्रयोग करके देख सकते हैं। भोजन दे सकते हैं, राशन दे सकते हैं, दवाइयाँ पहुँचा सकते हैं। दवाइयों में हम विशेष रूप से गुजरात की टीम का धन्यवाद देना चाहेंगे। वहाँ से लोगों ने इतनी सारी दवाइयाँ भेजी हैं कि ज़रूरतमंदों की आप सही समय पर हेल्प कर सके। तो ऐसी सहायता है जो लोगों के माध्यम से संभव है। फिर एक और महत्वपूर्ण विषय है जो बहुत सारे लोगों की दृष्टि में नहीं आ रहा, पर उस पर सहयोग संभव है, लकड़ियों को उपलब्ध कर पाना संभव है। आज की तारीख में बहुत सारे लोग हैं जिनके घर में दुर्भाग्यवश देहावसान हुआ है, निधन हुआ है, पर लकड़ियाँ उपलब्ध नहीं है। कोविड की परिस्थितियाँ होने के कारण उन लोगों का जो अंतिम संस्कार है वो भी ढंग से नहीं हो पा रहा है। हॉस्पिटल वहीं से वहीं व्यवस्था बना दे रहे हैं। ऐसे समय में यदि अपने कोई परिजनों के माध्यम से ऐसी व्यवस्था बन जाती है कि स्थानीय स्तर पर, मंडल के स्तर पर ऐसे लोग जिनको इस तरह के सहयोग की आवश्यकता है और वो लकड़ियाँ पहुँचा दें, तो वो भी अपने आप में गंभीर सहयोग हो जाता है। फिर एक एक और प्रयोग संभव है जिसे विशेष रूप से हमारे युवा भाई बहन और महिलाएं प्रयोग करके देख सकते हैं।
वो ये कर सकते हैं कि एक मंडल के स्तर पर या एक राज्य के स्तर पर एक कम्युनिकेशन की टीम बना सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप्स बन जाएं, फेसबुक के पेज बन जाएं, जितनी चीज़ों की आवश्यकता है वो एक जगह पर डॉक्यूमेंट हो जाए, क्योंकि वर्तमान समय में बहुत सारे सूचनाएं और समाचार फैल रहे हैं, उनमें से बहुत सारे भ्रमित कर देने वाले भी हैं। और यदि हमारे पास एक जगह पर डेटाबेस जैसा तैयार हो जाता है, किस चीज़ का, इस चीज़ का कि एक तो हेल्प किसको चाहिए और चाहिए तो किस तरह की चाहिए, तो यदि क्या है कि हमारे पास एक जगह पर एक टीम ऐसी हो जो सिर्फ संवाद को स्थापित करने का काम कर रही हो, लोगों को कनेक्ट कर रही हो। आपके घर में आवश्यकता है कि आपके घर में अभी दुर्भाग्यवश चार में से तीन लोग कोविड पॉजिटिव हैं, तो तीनों आइसोलेटेड हैं, पर चौथे व्यक्ति को भोजन कौन पहुंचाएगा और उन चार को भोजन कौन पहुंचाएगा? तो इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए पास के हमारे गायत्री परिजन हैं, हम उनसे बात कर सकते हैं कि भैया क्या आप उनके घर में पहुंचा देंगे, उनके घर में भी तकलीफ है। ये सारे कार्य हमारी एक कम्युनिकेशन टीम के माध्यम से होंगे तो सहजता से संभव हो जाएंगे। लोगों को कनेक्ट करने का काम है, लोगों तक अच्छे समाचार पहुंचाने का काम है। इतने सारे समाचार फैल रहे हैं, उनमें से कुछ सही हैं, उनमें से कई सारे भ्रामक हैं, कई सारे गलत हैं, और ऐसे समय में लोगों तक सही सूचनाएं पहुंचे, उन तक शुभ संदेश पहुंचे, सकारात्मक संदेश पहुंचे। और एक और जो कार्य कर सकते हैं वो एक सामान्य मनोवैज्ञानिक सहयोग का कर सकते हैं। आदमी कष्ट में होता है तो ऐसा नहीं है कि आदमी की बुद्धि जो है पूरी तरह से उस समय में भ्रमित हो चुकी होती है। उस समय में यदि कोई सामान्य दृष्टि से व्यक्ति के आंसू को पोंछने का काम भी कर देता है, उसको कष्ट में सहयोग देने का काम भी कर देता है। डॉक्टर ऐसा नहीं है कि सारे डॉक्टर जो है दवाइयों से ठीक करते हैं, कई डॉक्टर तो सामने वाले के कंधे पर हाथ रखने से ठीक करते हैं। उतना काम तो हर कोई कर सकता है कि आदमी को इतना महसूस करा दे कि भाई आप इस कठिन घड़ी में अकेले नहीं हैं, और जो लोग तकलीफ में उनकी सूचना हम तक पहुंचा दें। तो यदि हमें ये सही समय पर, अभी बहुत सारे भाई लोग हैं जो अहर्निश कौन बीमार हैं, किन के घर में क्या आवश्यकता है, किन के घर में देहावसान हो गया है, निधन हो गया है, शोक संवेदना है, ये जानकारियाँ पहुंचा रहे हैं। तो यदि हमारे भाई बहनों के द्वारा एक टीम का निर्माण इस तरह से हो जाता है जो कम्युनिकेशन का काम करे, तो वो एक बहुत बड़ा सहयोग हो सकता है। साथ ही मुझे लगता है कि एक और जो संभव है जो इससे जुड़ा हुआ है वो ये है कि जो हमारी बहनें हैं, यदि उनकी एक टीम बन जाती है जो इस दृष्टि से इंश्योर कर ले कि किन घरों में भोजन की आवश्यकता है, वहाँ भोजन पहुँचाने के लिए, फिर एक टीम जो है सिर्फ ये संकल्प ले सकती है कि हम इस समय में इस क्षेत्र में इतना जप की आवश्यकता है, इतने लोग कष्ट में हैं, उनके लिए हम, हम यहाँ पर गायत्री मंत्र महामृत्युंजय जप की श्रृंखला को चला सकते हैं।
संस्कारों को संपन्न कर सकते हैं। लोगों के घर में तकलीफ़ है, लोग जा नहीं पा रहे, ऐसे समय में उनके संस्कारों की जो व्यवस्था है उसको ऑनलाइन उपलब्ध कराने का काम शक्तिपीठ अपने माध्यम से कर सकते हैं। फिर जो है उनके घरों में अन्य जितनी भी आवश्यकताएं हैं उनको पूरा करने का काम, चाहे वो मंत्र लेखन का हो, चाहे जप का हो और चाहे यज्ञ का हो, इन सारी चीज़ों को करा पाने का काम हमारी बहनों की टीम कर सकती है।
निश्चित ही सेवा की जो अपार संभावनाएं और इन बदली हुई परिस्थितियों में जो उभर के आई है वो अपने आप में, जैसा आपने बताया कि इतना कुछ है अवसर हम लोग कर रहे हैं, लेकिन बहुत कुछ अभी और हम कर सकते हैं। और इसमें जो बात मुझे बड़ी समझ में आई कि ये समय ऐसा है कि किसी को तो शुरुआत करनी होगी, जहाँ जहाँ लोगों ने किया है वो उदाहरण आपने भी सामने रखे और ऐसे ही शुरुआत और करने की आवश्यकता है। और पूर्व में जैसा आपने इस परिस्थिति में Critical health care को लेकर के बताया कि हम क्या स्थापित कर रहे हैं, किन उद्देश्यों के साथ कर रहे हैं, यहाँ पर मैं उस बात में एक बात जानना चाहूँगा, क्योंकि जो एक आम जनमानस है, क्योंकि वो मेडिकल लैंग्वेज को थोड़ा समझ पाए, इसके लिए थोड़ा सा इसमें इक्विपमेंट्स और और चीज़ों को लेते हुए कैसे हम Critical health care के संदर्भ में अगर कोई मदद करना चाहे तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो इसके अंतर्गत आती हैं जिसके लिए वो, क्योंकि नॉर्मली लोग कंफ्यूज कर जाते हैं कि Health केयर ही है Critical health care, लेकिन थोड़ा सा आपने उसको टच किया, लेकिन थोड़ा आम जनमानस के लिए अगर उसको और थोड़ा बता दें।
इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे कुछ लोग हैं जिनको डॉक्टर की आवश्यकता पड़ती है, जुकाम आया, खांसी आई, बुखार हुआ, ऐसे समय में व्यक्ति गया और दवाई लेकर के आया तो आउट पेशेंट में बाहर ही रहे और बाहर ही ट्रीट हो गए। कभी-कभी ऐसा होता है कि व्यक्ति को सिर्फ घर पर वो सुविधा दे पाना संभव नहीं होता, उसको किसी कारण से हॉस्पिटल में एडमिट होने की आवश्यकता होती है, तब हम उसको इन पेशेंट कह करके पुकारते हैं। बाहर के आप पेशेंट हो तो आउट हो, अंदर के हो तो आप इन हो। जो इन पेशेंट हैं उनमें भी तीन तरह की केयर है। एक तो जो जनरल केयर होती है जिसमें व्यक्ति का एक निर्धारित प्रक्रिया से गुजरा और उसको एक निर्धारित ट्रीटमेंट है, पर उस अवधि में उसको एक हाइजीनिक और सेफ और मेडिकल दृष्टि से प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में रहने की आवश्यकता है, इसलिए हम उसको वहाँ पर रखते हैं जहाँ पर वो जनरल ऑब्जर्वेशन में है। पर कभी-कभी क्या होता है कि व्यक्ति के नीड जो ऐसी है, उसकी आवश्यकताएं कुछ ऐसी हैं कि उसको थोड़ा ज़्यादा इंटेंसिव ऑब्जर्वेशन की आवश्यकता है। इंटेंसिव ऑब्जर्वेशन का मतलब है कि सतत निगरानी, कि वो हमारी आंखों के सामने रहे, उसकी पल्स कैसी चल रही है, उसकी ऑक्सीजन की सैचुरेशन कैसी चल रही है। ऐसा नहीं कि वो चिंता की बात है, पर यदि उसमें सही समय पर सही इंटरवेंशन की आवश्यकता है तो ऐसे समय में हम लोगों के हाथ से समय निकल न जाए। इसलिए ऐसे व्यक्ति को या ऐसे भाई बहन को हमें अपनी आंखों के सामने रखने की आवश्यकता पड़ती है। और वो आवश्यकता दो तरह की हो सकती है। एक तो जब हमारे फेफड़े, यदि हम कोविड की परिस्थितियों को लेकर के देखें तो उसमें बिल्कुल काम करने से उस समय मना कर रहे हैं, यदि वो मना कर रहे हैं या इन्फेक्शन वाइड स्प्रेड फैल चुका है तो ऐसी दृष्टि में उनको वेंटिलेटरी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है, जो हम लोगों के पास अभी उपलब्ध नहीं है। हम जिस चीज़ के लिए मेहनत कर रहे हैं वो मेहनत हम लोग कर रहे हैं कि हम लोग यहाँ पर जनरल से ऊपर उठकर उसको एक हाई डिपेंडेंसी की यूनिट बना सकें कि यदि व्यक्ति को कोई स्पेशलाइज्ड केयर की आवश्यकता है, और आज की तारीख में चुनौती यह है कि यदि व्यक्ति को स्पेशलाइज्ड केयर की आवश्यकता है तो भी चूँकि हॉस्पिटल्स में बेड उपलब्ध नहीं है, इसलिए कभी-कभी व्यक्ति को एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच-पाँच दिन तक की प्रतीक्षा करनी पड़ रही है। और ऐसी स्थिति में वो घर पे तो रह नहीं सकता, उसको ऐसे इन्वायरमेंट में रहने की आवश्यकता है जहाँ पर डॉक्टर, नर्सेज उसको कॉन्स्टेंटली मॉनिटर कर सकें। वो व्यवस्था हम लोग यहाँ पर बनाने जा रहे हैं ताकि एक तरह से हम लोग वो सुविधाएं उसको उपलब्ध करा दें जो उसको इंटेंसिव केयर और जनरल केयर के मध्य की आवश्यकता है। तो उसमें जो हॉस्पिटल के बेड्स होते हैं वो सामान्य से भिन्न होते हैं, जिनको हम आईसीयू बेड कहते हैं, उस तरह के बेड के क्रिटिकल केयर बेड की आवश्यकता पड़ती है। उसके लिए ऑक्सीमीटर्स की, उसके लिए कॉन्सेंट्रेटर्स की, उसके लिए ऑक्सीजन सपोर्ट की, पीक फ्लो मीटर्स की आवश्यकता पड़ती है, ईसीजी मशीन्स हैं, जो अन्य सारी चीज़ें हैं उनकी आवश्यकता पड़ती है। तो वो सारी चीज़ें जो है हम लोगों ने उपलब्ध करनी और धीरे-धीरे करके उनको लेना शुरू कर दिया है। जो आज के समय की एक बड़ी चुनौती है वो ये कि ये सब जगहों पर उपलब्ध नहीं है। यदि हम आज की तारीख में भी उनको ऑर्डर करते हैं तो उनको प्राप्त करने में लगभग छः वीक के करीब समय लग रहा है। तो कई लोग निरंतर क्रम में सहयोग पहुंचा रहे हैं और पहुंचाते ही जा रहे हैं, पर हो सकता है कि उसका सही परिणाम देखने में हम लोगों को छः वीक या आठ वीक की प्रतीक्षा करनी पड़े।
और निश्चित ही यह संदेश जहाँ तक भी जाए, मेरे ख्याल से युद्ध स्तर पर लोग अपनी तरफ से एक और जहाँ अंशदान की ओर बढ़ सकते हैं, वहीं दूसरी ओर इन अरेंजमेंट्स को अरेंज करने के लिए ऐसे रास्ते खोजने में भी बहुत तेज़ी से लग सकते हैं, क्योंकि ये वर्तमान की सबसे बड़ी आवश्यकता जान पड़ती है।
एक और जो मुझे लगता है कि आप बोले तो मेरे को स्मरण आया कि सबकी निगाहें इस समय हॉस्पिटल की ओर हैं और उन लोगों की तरफ हैं जो लोग कोविड की चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों से गुजर रहे हैं। पर लगभग 85% पॉपुलेशन तो वो है जो घरों पे है, वो घर पर रहे तो क्या करे, इस पर भी हमारी एक टीम को लग करके मेहनत करके उनके उनको सार्थक और सकारात्मक संदेश देने की आवश्यकता है। क्योंकि एक तरफ जहां हम लोग संवाद स्थापित कर रहे हैं, एक तरफ जहां हम उन लोगों को आध्यात्मिक गतिविधियों की ओर प्रेरित कर रहे हैं, वहाँ पर हमें उनको स्वस्थ जीवन वृत्त की ओर, वहाँ पर उनको अच्छे योग की ओर, आयुर्वेद की ओर, अच्छी जीवन शैली की ओर और एक अच्छी दिनचर्या की ओर प्रेरित करने की आवश्यकता है। एक टीम मेहनत करके घरों घरों में वेबिनार ले जाए। हम लोगों ने जो वेबिनार्स करी हैं, सेमिनार करी हैं एक वर्ष में, वो हमने सामान्य रूप से सिर्फ एकेडमिक या प्रोफेशनल्स के लिए करी है। मुझे लगता है गायत्री परिवार को घर घर की महिला के लिए, घर घर के बच्चे के लिए, घर घर के व्यक्ति के लिए, बुजुर्ग के लिए, हर व्यक्ति को ध्यान में रखकर वेबिनार करने की आवश्यकता है। आप अपनी दिनचर्या व्यवस्थित कैसे करें, सकारात्मक कैसे रहें। इस चुनौतीपूर्ण समय में आप समाचार पढ़िए पर समस्या तो मत पढ़िए। आदमी को इस समय में जो है थोड़ा सा ये सोचने की आवश्यकता है कि आदमी चिंतन से पॉजिटिव रहे, कोविड से नेगेटिव रहे पर चिंतन से तो पॉजिटिव रहने की आवश्यकता है। आदमी के मन में सकारात्मकता हो, व्यस्त रहे आदमी। गुरुदेव ने कहा व्यस्त रहे मस्त रहे, और व्यस्त रहे मस्त रहे के लिए आदमी निरंतर अपनी दिनचर्या को किसी न किसी चीज़ में लगाए रखे, कुछ न कुछ सकारात्मक करता रहे, सार्थक करता रहे, शुभ करता रहे, मंगल करता रहे। आदमी जितना अच्छा करेगा उतना अच्छा लौट करके आएगा। इस समय में हम देखते हैं लोगों के मन में परेशानी आ गई और निश्चित रूप से परेशान होने का कारण है, पर इसके साथ साथ इतना परेशान होने का कारण नहीं है कि आदमी अपने जीवन के हथियार को एकदम फेंक करके बैठ जाए। जीवन में जीत हार चलती है, एक दिन आदमी के पास तकलीफ है, एक दिन नहीं है, पर हमारा परास्त हो जाना, यदि हम जीवन भर के लिए अंग्रेजी में कहते हैं कि winning and losing is immaterial, आप एक दिन विन करते हो एक दिन लूज करते हो, but defeat is permanent. If you have defeated yourself, आपने अपने आप को परास्त कर दिया, आप अपने आप को छोड़ करके बैठ गए, तो फिर वहाँ से उठ पाना संभव नहीं है। और यदि भगवान को मदद पहुँचानी है तो भगवान को मदद पहुँचाने के लिए हम लोगों का सार्थक होना जरूरी है। गुरुदेव ने इतना दिव्य जीवन जिया और इतने सारे सूत्र सिद्धांत हमको दे करके गए, स्वस्थ शरीर के, स्वच्छ मन के, सभ्य समाज के, उन सिद्धांतों को हर व्यक्ति तक पहुंचाने का समय है। गुरुदेव ने कहा उपासना, साधना, आराधना हर व्यक्ति को बता देने का समय है। गुरुदेव ने कहा व्यक्ति निर्माण, परिवार, समाज निर्माण बता देने का समय है, क्योंकि ये बात सत्य है, आज कोविड है कल नहीं भी होगा, आज ये परिस्थितियां विषम है कल नहीं भी होंगी, आज जीवन में आदमी की नकारात्मकता है कल सकारात्मकता होगी, आज रात हो रही है कल सूरज उगेगा। पर यदि आदमी के जीवन में, सोच में, भावनाओं में, चिंतन के अंदर आदमी के नकारात्मकता आ गई, परेशानी आ गई, जीवन को देखने का नजरिया ही गलत हो गया, दृष्टिकोण ही यदि विकृत हो गया, तो उससे उबार पाने का तो कोई तरीका नहीं। और उससे बचने का एक ही तरीका है, चाहे आदमी आज माने चाहे हजार साल बाद माने, कि उसको गुरुदेव के विचारों को, सिद्धांतों को अपनाना पड़ेगा। तो एक ही प्रार्थना है कि इस समय में हर व्यक्ति को बताएं आप आपकी दिनचर्या को व्यवस्थित कैसे कर सकते हैं। जो अपने कार्यकर्ता हैं उनके लिए तो एकदम एकदम जो है सम्यक समय है कि वो अपने दिनचर्या को शांति उनकी दिनचर्या से जोड़ लें। जैसा शांति उनमें चलता है वैसा घर में करें। जो नया व्यक्ति है उसको बताएं कि भाई आप स्वस्थ शरीर कैसे रख सकते हो, प्रज्ञा योग का पालन कैसे कर सकते हो, गुरुदेव ने यज्ञोपैथी बताई है उसका पालन कैसे कर सकते हो, घर में आप अच्छे संस्कार कैसे दे सकते हो, बच्चों को अच्छा कैसे कर सकते हो, पढ़ा कैसे सकते हो, उनको नई प्रतिभाएं कैसे सिखा सकते हो, कोई नई भाषा कैसे सिखा सकते हो। बहुत सारी चीज़ें हैं जो करने के लिए हम लोगों को प्रेरित कर सकते हैं। समय जो है विषम जरूर है, पर नकारात्मकता को सकारात्मकता में बदलने का समय है। अंधेरे को अंधेरे से कौन लड़ सकता है, पर प्रकाश से हराया जा सकता है।
सदैव से एक कुशल मनोचिकित्सक होने के नाते भी आपने बड़े ही सकारात्मक शिक्षाएं और प्रेरणाएं हम सबको दी और साथ साथ यहाँ पर आपने यह भी बता दिया कि कैसे टेक्नोलॉजी एक बड़ा की रोल प्ले करने वाली है इन सारे चीज़ों को करने में। तो निश्चित ही हम सभी परिजन इसके लिए संकल्पित होंगे और इस पूरी चर्चा की प्रेरणाओं से एक नई उमंग के साथ इस सेवा धर्म का निर्वहन करने को जुट पड़ेंगे। आ, कोई आ, इस पूरी चर्चा के अंत में कुछ कंक्लूडिंग रिमार्क्स यदि आप देना चाहें, जो कि सभी परिजन सदैव से चूँकि आपको सुनते हैं, प्रेरित होते हैं, तो कुछ ऐसी बातें जो अंत में आप इस चर्चा के कहना चाहेंगे।
छोटी सी कहानी दो सुनाना चाहूँगा मैं गोपाल। एक तो बड़ी अच्छी प्यारी कहानी अभी मैंने पढ़ी दो दिन पहले, मुझे बड़ी अच्छी लगी। कहानी थी कि एक अच्छी अच्छी सुंदर सी घास उगी हुई थी, उसमें एक सूखा सा तिनका भी पड़ा था। तो बाकी की जो घास थी हरी दूब जो थी वो सूखे से तिनके को चढ़ा रही थी। उन्होंने कहा कि देखो देखो तुम तो किसी मतलब के नहीं हो। तिनके को भी लगा कि मैं भी किसी मूल्य का नहीं हूँ। एक दिन हवा का झोंका आया तो तिनका उड़ा और जाकर के पानी में गिरा। जैसे ही पानी में गिरा तो वहाँ पर एक चींटी डूब रही थी, उसका सहारा लेकर के वो किनारे आ गई। किनारे आई तो चींटी ने तिनके को धन्यवाद दिया, बोले कि अरे आपने मेरी जान बचा ली। तिनका बोला कि अरे मैं आपको धन्यवाद दे रहा हूँ, आपने मुझे बताया कि मेरा जीवन कितना कीमती है। वैसे हमें लगता है कि हमारा जीवन कीमती नहीं है, पर न जाने हम कितनों का जीवन बचा सकते हैं, न जाने हमारे पास कितनी संभावना है। यदि हर व्यक्ति ये सोचे कि इस कठिन समय में भगवान ने, गुरुदेव ने, गायत्री माता ने हमारा चयन किया है कि हम इस दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल सकते हैं, तो कितनों का जीवन बदल सकते हैं। हमारे पास भगवान ने गाड़ी दी है, एंबुलेंस बना देंगे। हमें भगवान ने हाथ दिए हैं, किसी का हम सहायता कर देंगे। हमें भगवान ने मन दिया है, किसी को शुभ समाचार दे देंगे। हमारे को भगवान ने भावनाएं दी हैं, किसी का कष्ट बांट लेंगे। जो हमसे बन पड़े वो हमें करना चाहिए, पर हम अपने जीवन को सकारात्मक बना सकते हैं। दूसरा एक और प्यारी कहानी याद आती है। कहानी है कि छोटा सा बच्चा था, छः साल का था, अपनी बहन को लेकर के जा रहा था। चार साल की बहन थी, लेकर के गया। एक दुकान के सामने से निकला तो भाई आगे निकल गया, उसने देखा बहन वहीं रुकी रह गई है, तो लौट करके आया। तो उसने कहा क्या देख रही है? उसने कहा मुझे गुड़िया खरीदनी है। तो उसने जेब में हाथ डाला तो जेब में तो कुछ कंचे थे। तो दुकानदार को उसने कहा कि कंचे ले लो, गुड़िया दे दो। तो दुकानदार भी बड़ा ध्यान से देख रहा था। दुकानदार ने कहा कि कंचों से गुड़िया खरीदोगे? बोले हाँ। तो बोले क्यों, सही नहीं है? बच्चे ने पूछा दुकानदार से। बोले नहीं सही है, थोड़ा ज़्यादा दे दिए। उसने चार कंचे लिए और गुड़िया दे दी और कहा कि दो ले जाओ। तो बच्चा खुश होकर गुड़िया लेके चला गया। नौकर वहाँ पे था, तो नौकर बोला मालिक आपने हज़ार रुपए की गुड़िया जो है वो चार कंचों में दे दी, क्या कर रहे हैं आप? बोले अरे बेटा मैंने कल के भविष्य के लिए दिए हैं, कल को जब वो बड़ा होएगा और इस घटना को याद करेगा तो ये भी तो याद करेगा कि कोई व्यक्ति ऐसा था जिसने चार कंचों के बदले में गुड़िया दी थी।
हमें भगवान ने अवसर दिया है, हमें भगवान ने अवसर दिया है कि हम किसी के जीवन में शुभ प्रेरणा दे सकते हैं। वो हमसे मिले तो ये स्मरण करे कि भाई कोई गायत्री परिवार का व्यक्ति ऐसा भी तो था जिसने कठिन समय में हम लोगों को शुभ समाचार दिया था, शुभ संकल्प दिया था, प्रेरणा दी थी, प्रकाश दिया था। गुरुदेव ने हमारा चयन किया। इन परिस्थितियों में दोनों ही संभावनाएं हैं हमारे पास, या तो हम लोग हथियार छोड़ सकते हैं और या फिर खड़े हो सकते हैं। या तो इस भगवत गीता का अंत पहले अध्याय के साथ ही हो जाएगा, विषाद योग के साथ ही बात खत्म हो जाएगी, और या फिर इसके आगे भगवान बोलेंगे। तो हमें भगवान के बोलने की प्रतीक्षा करनी चाहिए कि भगवान बोले और हमारे अंदर का कर्मयोग जागे और हम लोग शुभ के लिए संकल्पित हों, तो फिर हमारे जीवन की सार्थकता है।
निश्चित ही यह शुभ संकल्प हम सभी को प्रेरित करते हैं और जो हैं, जहाँ हैं, जैसे हैं, जितना है, मन में संकल्प लेकर बस वहाँ से उठ कर खड़े हों और कुछ कर गुजरें, ऐसी भावनाएं जो आपने हम सबको प्रदान की हैं। निश्चित ही गायत्री परिजन और जन-जन इससे प्रेरित होकर बहुत ही शुभ कार्य करेंगे, क्योंकि एक ऐसा अवसर है जो जीवन में उनके लिए अविस्मरणीय बन सकता है यदि वो कुछ भी कर गुजरें तो। इस पूरे क्रम में आपने अपना महत्वपूर्ण समय हमें दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
और हम सबकी ओर से उन लोगों को धन्यवाद गोपाल जो लोग अहर्निश इस कार्य को कर रहे हैं। क्षेत्र में न जाने कितने कार्यकर्ता हैं जो अहर्निश लगे हुए हैं। हम लोगों के चिकित्सालय में, हम लोगों के अनुकूल आवास में, इन सब जगहों पर ऐसे अनेकों shanti kunj के गायत्री परिवार के बहुत सारे कार्यकर्ता हैं, जिनमें से प्रत्येक को बहुत सारा धन्यवाद। और जितने लोग कष्ट की घड़ी से गुजरे हैं उन सब के साथ पुनः संवेदनाएं, पुनः हमारी भावनाएं उनके साथ।
निश्चित ही सभी को धन्यवाद करते हुए हम अंत में यही कहेंगे कि हमारे गुरुदेव वो हैं जिन्होंने कहा, दीप हूँ जलता रहूँगा, मैं प्रलय की आंधियों से अंत तक लड़ता रहूँगा। तो हम गायत्री परिवार के उनके बच्चे, उनके शिष्य, भले ही विषमताएं कितनी भी हों, संकल्प के साथ आगे आएंगे और सेवा धर्म का निर्वहन पूरे उत्साह के साथ कुछ करके ही दिखाएंगे। आह्वान आप सभी का, आइए हम सब जुड़ें और इस क्रम में अपना जो कुछ भी हो सके लगाकर जीवन को धन्य बनाएं। धन्यवाद।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि गायत्री परिवार की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।